Hi guys, I am back with another video of this series जहाँ पे हम डेवलप कर रहे हैं अपनी vocabulary by understanding root words, prefixes and suffixes. जब हम एक वर्ड के बिल्डिंग ब्लॉक्स को सीखते हैं, समझते हैं, that time we unlock a whole new world of vocabulary, जहाँ पे हम बहुत ही आसान तरीके से शब्दों को समझने लग जाते हैं और याद करना तो ऑब्वियसली इजी हो ही जाएगा। Also stick around till the end क्योंकि वहाँ पे आपको मिलने वाली है एक स्पेशल बोनस शॉर्ट स्टोरी जहाँ पे आपकी लर्निंग को ना ही हम सिर्फ एनहेंस कर रहे होंगे but we will also be making it fun and enjoyable. Let's start by understanding the root words, what we are going to use in this particular video. Our first root word is frater, यानी कि ब्रदर, भाई, सोरोर, बहन, अक्सर बीवी एंड मारतूस हस्बैंड। ये वही रूट वर्ड है जो हमने प्रीवियस वीडियो में भी सीखे थे एंड इन्हीं से जैसे कि मैंने तब भी बताया था कि बहुत सारे और भी वर्ड बनाए जा सकते हैं। Let us see in root word से कौन-कौन से वर्ड फॉर्म किए जा सकते हैं। एंड जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ कि इन रूट वर्ड्स को आप याद कर लीजिए अच्छे से, क्योंकि ना ही सिर्फ ये वर्ड जो कि इस वीडियो में आप देखने वाले हैं, और भी बहुत सारे वर्ड्स आपको इंग्लिश लैंग्वेज में दिखेंगे जो कि इन रूट वर्ड से फॉर्म होते होंगे। पहला वर्ड है फ्रेटर्नाइज। Suffix से पता चलता है एक verb है, बनता है ये फ्रेटर्नर्स यानी कि ब्रदर, भाई से रिलेटेड होगा ये वर्ड। भाईचारा करना, लेकिन ये थोड़ा सा नेगेटिव वर्ड होगा क्योंकि यहाँ पे भाईचारा करना, बनाना, एसोसिएट होना या फिर फ्रेंडशिप फॉर्म करना उन लोगों के साथ है जिनके साथ आपको नहीं करनी चाहिए, स्पेशली वो लोग या तो वो अच्छे ना हो या तो वो आपके दुश्मन हो, उस तरीके के लोगों के साथ दोस्ती करने को फ्रेटर्नाइज बोलते हैं। For example, Tanmay's mother asked him not to fraternise with Rishabh, she thought he is a bad boy. तो यहाँ से यहाँ पे आपको दिखा ना कि तन्मय की मदर ने बोला उसके साथ दोस्ती भाईचारा ना बनाने के लिए, दोस्ती ना करने के लिए, because वो चाहते, उनको ऐसा लगता है कि ऋषभ एक अच्छा लड़का नहीं है, तो he is he is not suppose to be with Rishabh. तो इस तरीके के जब सिचुएशन होगी तब हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं।
Hi guys, welcome back to the Thar academy. अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, सपोर्ट करिए मुझे ताकि मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाते रहूं।
नेक्स्ट is fraternal, ये इसका एडजेक्टिव फॉर्म है, Suffix से हमको पता पता चल गया है, ठीक है। बना सेम रूट वर्ड से, ऑब्वियसली इसका एडजेक्टिव फॉर्म है, मीनिंग इसका सिमिलर ही है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट सेंस में होगा। यहाँ पे भाईचारा, भाईचारे का मतलब है कि रिलेशनशिप होना दो एग्जिस्टिंग भाइयों के बीच में, उसको फ्रेटर्नल बोलते हैं, या फिर दो दो नॉन आइडेंटिकल ट्विन, जब दो जुड़वा बच्चे होते हैं, एक कुछ तो होते हैं जिनकी शक्ल बिल्कुल सेम होती है और कुछ होते हैं जिनकी शक्ल मिलती नहीं है, तो उनको भी फ्रेटर्नल बोला जाता है। For example, Rishabh and Tanmay's friendship is fraternal friendship is well known to everyone, यानी कि बिल्कुल दो भाइयों के जैसे वो रहते हैं, उनकी जो दोस्ती है तन्मय और
ऋषभ की, वो भाइयों जैसी दोस्ती है, दोनों जुड़वा भाइयों जैसे उनकी दोस्ती है और ये सबको पता है, बहुत ही नोन है टू एवरीबडी। फ्रेटर्निटी ये इसका noun फॉर्म है, Suffix से हमको समझ आ गया होगा। एंड I hope जो इतने सारे वीडियोस हो चुके हैं तो आपको जो सफिक्सेस है जो मैं बताती हूँ वो आपको अभी तक समझ आने लग गए होंगे। इसका मतलब होता है बिरादरी, a group of people sharing a common profession या फिर इंटरेस्ट। ये भाइयों जैसा होना लेकिन नॉट एग्जैक्टली ब्रदर्स, ठीक है। जैसे कि सिमिलर डॉक्टर्स हैं, उनका उनकी फ्रेटर्निटी होती है, प्रोफेसर्स होते हैं, तो सिमिलर रिलीजन के हों, तो इस तरीके से जो कॉमन इंटरेस्ट को कॉमन इंटरेस्ट को फॉलो करते हैं, तो इस तरीके के जो ग्रुप्स होते हैं उनको उनको बोला जाता है fraternity. Next is sorority. Sorority बना है हमारा जो रूट वर्ड है सोरोर यानी कि सिस्टर। तो एक वुमेन की ऑर्गेनाइजेशन हाई स्कूल या फिर कॉलेज या फिर किसी भी आ, कोई लेडीज़ का क्लब जो है उसको बोला जाता है sorority. For example, all rumours of him trespassing in the sorority room of nearby nearby school were just rumours. उस जो रूमर्स थे, जो अफवाहें थी कि उसने ज़बरदस्ती घुसपैठ करी है कहाँ पे, सोरोरिटी रूम में, जो महिलाओं का क्लब का जो रूम था उसमें घुसने की, उसमें ट्रेसपासिंग करी है, घुसपैठ करी है कहाँ पे, जो नियर बाय स्कूल है उसके सोरोरिटी रूम में। वो क्या थी, जस्ट रूमर थी, वो जस्ट अफवाह थी। नेक्स्ट इज अक्सोरियस। Suffix से हमको पता चल गया इट्स अ एडजेक्टिव, ठीक है। बना है अक्सर यानी कि वाइफ से। इसका मतलब होता है पत्नी परायण, हैविंग और शोइंग अ ग्रेट और एक्सेसिव फॉन्डनेस ऑफ खुद की जो बीवी होती है, बहुत ज़्यादा फॉन्डनेस दिखाना, एकदम पति पत्नी व्रता जिसको बोलते हैं, उसकी उसके बिल्कुल हर बात को मानना, पत्नी परायण जो व्यक्ति होता है उसके लिए ये एडजेक्टिव यूज़ किया जाता है। For example, he still has pure uxorious love for his wife. अभी भी उसका जो प्यार है वो एकदम पत्नी परायण तरीके का है, किसके लिए, अपनी वाइफ के लिए। अक्सोरियल ये भी एडजेक्टिव फॉर्म है, it is also connected to wife. Marital यानी कि कनेक्टेड विद मैरिज, ठीक है। For example, forceful marriage can't give marital bliss to a to the couple. ज़बरदस्ती शादी कर देना, शादी से कनेक्टेड जो आ, जो शांति होती है, हैप्पीनेस होती है, वो कपल को नहीं मिलती अगर वो शादी ज़बरदस्ती कराई गई हो तो। एक्स्ट्रा मैरिटल, एक्स्ट्रा मैरिटल यहाँ पे जो स्पेशली सेक्सुअल रिलेशनशिप्स होते हैं आउटसाइड योर मैरिज, यानी कि हस्बैंड के अलावा किसी और व्यक्ति के साथ। She has extra marital with her boss, उसका एक्स्ट्रा मैरिटल है उसके बॉस के साथ में। प्री मैरिटल, यहाँ पे एक्स्ट्रा मैरिटल, प्री मैरिटल ये प्रीफिक्सेस है, ए एल से हमको पता चलता है ये
क्या है? एडजेक्टिव है। Marital, extra marital and pre marital का जो रूट वर्ड है वो है मैरिटुस, यानी कि हस्बैंड। प्री मैरिटल है, Prefix से ही पता चल जाता है कि प्री, शादी से पहले, जो भी, अ, शादी से पहले की जो, अ, लव रिलेशंस हैं वो उनको बोला जाता है pre marital. It's pre marital she, uh, uh, it's pre marital she was in love with her boss and her parents forcefully married her. तो ये जो, अ, जो भी उनका रिलेशनशिप है वो शादी से पहले से ही चला आ रहा है और उनके जो, जो लड़की है उसके पेरेंट्स ने ज़बरदस्ती उसकी शादी करा दी थी फोर्सफुली किसी और के साथ में।
Now it's time for a bonus short story. Sit, relax and have fun while developing your vocabulary. The story goes like this.
Rishabh and Tanmay's fraternal relation, uh, friendship is well known to everyone. Rishabh की और तन्मय की जो दोस्ती है, फ्रेटर्नल दोस्ती, ठीक है, यानी कि भाइयों की तरह, दो जुड़वा भाइयों की तरह जो उसकी दोस्त, उनकी दोस्ती है वो वेल नोन है सबके लिए, सबको बहुत अच्छे से उसको जानते हैं। इनिशियली शुरुआत, शुरुआत में Tanmay's mother asked him not to fraternise with Rishabh. Tanmay की जो मदर थी उसने इनिशियली शुरू में बोला था कि उसके साथ में फ्रेटर्नाइज ना करे। She thought he is bad boy. Fraternise का मतलब क्या होता है? भाईचारा बनाना, लेकिन उन लोगों के साथ में जिनके साथ में आपको नहीं करना चाहिए, because कुछ भी रीज़न हो सकता है, वो आपके दुश्मन हो सकते हैं, आपके शुभचिंतक नहीं हो सकते हैं। जो जैसे कि इस केस में है, क्योंकि उसकी जो मदर थी उनको लग, उस, उनको लगता था कि वो एक अच्छा लड़का नहीं है, इसीलिए उन्होंने ऐसा बोला। Rishabh had a very bad reputation in the, in the colony at that time. और उस वक्त क्यों ऐसा था, क्यों उनको लगता था कि वो बुरा लड़का है, क्योंकि उसकी जो कॉलोनी है उसमें उसकी रेपुटेशन बहुत अच्छी नहीं थी। But but when she met him found him uxorious. लेकिन जब वो उन, उसको मिली तो उन्होंने देखा कि वो तो अक्सोरियस है। अक्सोरियस का मतलब क्या होता है? पत्नी परायण। ही इज़ मैरिड, ठीक है, और, अ, अपनी वाइफ को बहुत ही ज़्यादा फॉन्ड है, बहुत ही उसको, अ, प्यार से रखता है, एक्सेसिव फॉन्डनेस है, बहुत ही गहरा लगाव है उसकी वाइफ, उसको अपनी वाइफ से। और क्यों उसकी इमेज बेकार थी, क्यों उसको लोग बुरा मानते थे, वो कारण आता है अब। ऑल रूमर्स, क्या रूमर्स थी कि all rumours of him trespassing in sorority room of nearby school were just rumours. क्योंकि ऐसी अफवाह थी, ऐसी रूमर्स थी कि, अ, उसने जो सोरोरिटी रूम है, सोरोरिटी रूम यानी कि जो, अ, एक स्कूल, कॉलेज या संस्था जहाँ पे लेडीज़ की जो ग्रुप हो, क्लब हो, उस, उस रूम में, उस, अ, उस जगह पे उसने ट्रेसपासिंग, ज़बरदस्ती घुसपैठ करी थी, और वो क-, कहाँ, जो नियर बाय स्कूल है उसके सोरोरिटी रूम में, ठीक है। लेकिन वो सब क्या थे, जस्ट रूमर्स थे। तो मिलने के बाद में, देखने के बाद में उनको
उनको पता चला कि ये जो भी अफवाहें थी, हम्म, वो स्प्रेड करी गई थी by his wife. He still has pure love for his wife. उसकी वाइफ ने ये सब करा उसके अगेंस्ट, फिर भी उसका जो प्यार था वो अभी भी बहुत ही प्योर था अपनी वाइफ के लिए। In fact she has extra marital affair, extra marital with her boss. In fact अब पता चल रहा है कि वो जो लड़की है, उसकी जो वाइफ है, ही इज़ अक्सोरियस, लेकिन उसकी वाइफ का एक्स्ट्रा मैरिटल है उसके बॉस के साथ में, इसलिए उसने वो सारी शायद अफवाहें उड़ाई होंगी ताकि उसकी इमेज ख़राब हो जाए, उसका नाम ख़राब हो जाए। इनफैक्ट एक्स्ट्रा मैरिटल का मतलब क्या होता है? शादी के बाहर having a sexual relationship. In fact it's pre marital, पता तो चल रहा है अभी धीरे धीरे, तो इनफैक्ट लेकिन क्या है वो प्री मैरिटल है। She was in love with her boss and her parents forcefully married her to Rishabh. तो ये जो भी है, जो अभी एक्स्ट्रा मैरिटल है, लेकिन वो शादी से पहले से ही उनका रिलेशनशिप था, जो कि उसके पेरेंट्स ने क्या किया था, ज़बरदस्ती उसकी शादी ऋषभ से करा दी थी। तो जो उनका मैरिट, जो एक्स्ट्रा मैरिटल था वो प्री मैरिटल अफेयर था actually. This kind of forceful marriage can't give marital bliss to the couple. इस तरीके के जो फोर्सफुल शादियां करा दी जाती हैं वो मैरिटल शादी का जो सुख होता है वो कपल को नहीं देंगी। Marriage should not be force, तो शादियां जो है वो फोर्सफुल नहीं करानी चाहिए।
And now it's time for a quick revision. Make sure जो जो भी वर्ड्स हमने इस वीडियो में सीखे हैं उनके मीनिंग एंड एग्जाम्पल सेंटेंसेस जो कि आप खुद बना रहे होंगे उनको कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए या तो किसी भी नोटबुक में आप लिख सकते हैं। दैट विल मेक श्योर कि जो आपकी लर्निंग है वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड परमानेंट हो जाए।
सो दैट्स इट गाइस. अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और किसी भी तरीके से हेल्पफुल था, आपकी कोई भी नॉलेज में इंप्रूवमेंट हुई है, तो डेफिनेटली आप भी मेरे लिए हेल्पफुल हो सकते हैं just by subscribing the channel, also अपने दोस्तों के साथ शेयर करके। चलिए वापस से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया, कुछ एक्साइटिंग एंड कुछ इन्फॉर्मेटिव सीखने के लिए। Till then take care of yourself and bye bye.